हलो गाई जी हम लोग ग्राउंड में घूम रहे हैं यह हमारे पुस्पराज भाईया ग्राउंड के बारे में दोश्यार सब्द बोलेंगे और अच्छे से इसकी जानकारी देंगे इनको बहुत सा अनुभव है ग्राउंड अभी बना है तो और कौन सा ग्राउंड है क्या हो यह सब जानकारी देंगे उस पराज भाईया यह कौन सा ग्राउंड है रीवा जिला का एपिएस ग्राउंड के बगल में राजा रोहनी स्टेडियम का बहुत अच्छी तरह से निर्वाण हुआ है अब बहुत ही विसाल मत्रा में बना है और इसमें फैसलिटी और रोमांचक में विवारत हां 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 और बहुत ही बेतारीन और अच्छी तरह से स्टेडियम सजा हुआ है और श्में हां एमपी खेलो खेलो एमपी क्यूत हाँ हँजार पेश गेम चल रहे हैं हाँ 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 ज मतलब सुब उद्गाटन कब हुआ है नहीं तो खेल का तो उद्गाटन इसका जंडार और जैसे वाक्षि पुटवाल हुआ था एक अबार किये थे तो फिर पहले निसका उद्गाटन हुआ है पहले उद्गाटन हुआ है फिर फुटवाल हुआ है तो इसी के माध्यम से आपका बहुत बहुत धन्यवाद पुस्वराज भीया आपने बहुत अच्छी जानकारी थी यही है आज का हम लोगों का नीव ब्लॉग वीडियो और बहुत अच्छे अच्छे दूरी दूर से आय में आई हैं इंद और जेवलपूर भुपाल वालियार और शागर दमू चातरपूर पन्ना शाडोल सीधी छेगरावली यह लगभा के एंपी इस्टेट लेवल का गेम चल रही है जी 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 और बहुत चेट का मेलेजमेंट चल रहा है जी जी आपा लोग इस्टेडिय जी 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 जैसे एक लाड़ी हैं जैसे खिलाडी है तो आठ वजे तक में चले जाएक बंद हो जाएगा मतलब 7 बच के 45 मिनट तक गेम होगा बोल दहे थे और इसके बाद बंद हो जाएगा बहुत बहुत धन्यवाद पुस्पराज भीया अब आपने ये चार सब्द बोले हैं ये बहुत अच्छा आपका अनभव था बहुत अच्छा बोले हैं इसी के साथ ये देखिए रेस चल रहा है ये देख सकते हैं बहुत ही अच्छा, बहुत वो चल दा इसी के साथ आपट लोग ज्यादा यादा इस वीडियो को रेखिये और ये Лाइत 것을 करें और आगे और ऐसी येर करें और यादा यादा इस वीडियो को संप्प्राइच करें Ísig ekkert sárt varð sitna hi, átkyldi ég ég dekkið, tjárótarf ký aðkvíð díkhaði ég að gera.